डियर फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज मैं आपको waterproofing के बारे में बताने जा रहा हूँ कि छत पे waterproofing कैसे करानी चाहिए, कौन सा waterproofing बेटर होता है और कैसा आपका छत हो तो कौन सा waterproofing, किस टाइप का waterproofing सही होता है। कई लोग क्या करते हैं, उनको कन्फ्यूजन रहती है। बाज़ार में हर तरह कई सारे प्रोडक्ट अवेलेबल हैं और कई तरह के ट्रीटमेंट अवेलेबल है, लेकिन लोगों को समझ में नहीं आता है कि कौन सा ट्रीटमेंट छत पर कराया जाए। वैसे तो india के अंदर जो है चार से पाँच waterproofing की जाती है। जो सबसे बेस्ट है यही जो है आपको मैं वीडियो में दिखाया हूँ। लिक्विड रबर पॉलीमर के साथ में सेवन कोटिंग किया जा रहा है। ये एक ऐसा ट्रीटमेंट है कि इसको आप कहीं भी कर सकते हैं, छत पर भी कर सकते हैं, एक घर में balcony, kitchen, bathroom, septic tank, swimming pool, लगभग सेवन कोटिंग हर जगह हो जाती है। दो से तीन कोट लोग करा, कराते हैं, उससे सक्सेस नहीं होता है, या एक कैन खरीद कर लाएंगे ट्वेंटी के जी का बाज़ार से और पूरे छत पर लगा लेंगे, तो वैसे आपको कोई बेनिफिट नहीं मिलने वाला है। जब भी आप काम कराइए सेवन कोटिंग ही कराइए। जो छत है उसके ऊपर सेवन कोटिंग यहाँ पर हो रही है, फाइबर मेश लगाया जा रहा है। छत की जो पहले की स्थिति थी वो भी आपको मैं दिखा दूंगा। जस्ट इसके बगल का जो छत है, टेरेस है, ठीक ऐसा ही है। छत के ऊपर टंकी भी रखी गई है। इसके जो आनर हैं बहुत ज़्यादा परेशान थे, टंकी ओवरफ्लो करती थी, बारिश का पानी से पूरे छत पर फैल जाता था। छत के ऊपर जो है ब्रिक बैक कोबा लगा हुआ है, ब्रिक कोबा ये छत है। अगर ब्रिक कोबा छत है पुराना हो चुका है, क्रैक है और पानी टपकता है, सीलन से आपका पूरा सीलिंग घर खराब हो रहा है, तो उसके ऊपर आप आंख मूंद के waterproofing करा दें तो आपका छत मजबूत हो जाएगा। जितना आपका छत अभी तक चला हुआ है, अगर पुराना है तो उतना समझे कि उससे ज़्यादा waterproofing कराने से उसकी लाइफ बढ़ जाएगी। नया कंस्ट्रक्शन में आप waterproofing करा देते हैं तो करीब करीब पच्चीस से तीस साल के ऊपर तक आपको कभी सीलन सीपेज की समस्या नहीं आएगी। waterproofing हर कोई नहीं कर पाता है, जिस जो कारीगर बेहतरीन होते हैं वही कर पाते हैं और जिनको एक्सपीरियंस होता है। अन्यथा कई लोग क्या करते हैं कि जिनको ज़्यादा नहीं मालूम होता उनसे करा देते हैं और फेल हो जाता है। ये बगल का छत है, ठीक ऐसे ही ब्रिक इस पर लगा हुआ था, तो ये और ये ब्रिक लगा हुआ था, यहाँ भी टंकी रखी गई है, यहाँ भी सीलन और लीकेज है, लेकिन यहाँ पे ट्रीटमेंट नहीं किया जा रहा। उस समय भी इसको देख के इसके बाद इसके जो आने वो इस पर काम करा लें। तो अपने जो छत है उस पर ऐसे ही काम कराएं, लिक्विड रबर से, पॉलीमर से काम कराएं। जो कंपनी की सर्विस है पूरी delhi में अवेलेबल है, india में अवेलेबल है। delhi में आप कहीं से भी हैं, india में आप किसी भी स्टेट से हैं, डिस्क्रिप्शन में नंबर दे दूंगा, उस पर कॉल करके आप अधिक जानकारी ले सकते हैं। टोटल सेवन कोटिंग में अब इसको सूखने के लिए छोड़ दिया गया, उसके बाद इसको फाइनल कोटिंग की जाएगी। मैं आपको इसका प्रोसेस बता दूं कि सबसे पहले प्राइमर लग क्लीनिंग की जाती है, प्राइमर लगता है, पेस्ट लगता है, सीमेंटेशन ट्रीटमेंट की जाती है, उसके बाद लिक्विड रबर से इलास्टोमेरिक ट्रीटमेंट की जाती है। इसका जो खर्चा है करीब आपको बता दूं एक हज़ार स्क्वायर फीट में साठ से सत्तर हज़ार रुपये का खर्च आता है, जो बहुत ही बेहतरीन जो है काम होता है। और इसमें मटेरियल का खपत बता दूं तो करीब करीब हंड्रेड के जी मटेरियल लग जाता है। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।